Good morning guys, this is Brijesh Kumar HBS academy माध्यम से मेरे प्रिय दोस्तों, आज Class9 ज्योग्राफी के फर्स्ट चैप्टर भारत में आकार और स्थिति के बारे में हम डिस्क्रिप्शन करेंगे। सिचुएशन एंड शेप क्या है उसके बारे में वर्णन करेंगे। तो मेरे प्रिय दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है उसे लाइक एंड शेयर करें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से सारी टोटल एनसीईआरटी चाहे ज्योग्राफी से संबंधित हों, चाहे आपके economics, polity, civics, general science, ETC आपकी सारी कंप्लीट कराई जाएंगी। क्लियर फ्रेंड्स? तो यहाँ देखते हैं कि भारत की जो स्थिति है वो कहाँ पर है। तो ग्लोब पर देखा जाए तो भारत की स्थिति है उत्तरी गोलार्ध में, उत्तर पूर्व दिशा में स्थित है। तो आप इस गोलार्ध में देख सकते हैं तो भारत कहाँ पर है, उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। क्लियर फ्रेंड्स? तो भारत एक विशाल देश है। अगर इसकी जो डिवाइडेशन हुआ था देखा, उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो भारत पहले अफ्रीका महाद्वीप से एडजस्ट था, लेकिन जब पेंजिया का डिवाइडेशन हुआ तो ये प्लेट खिसक करके उत्तर पूर्व की ओर मूवमेंट किया। तो आज जो भारत है वो उत्तरी गोलार्ध में उत्तरी पूर्व दिशा में स्थित है। क्लियर? तो भारत की जो प्राचीन संस्कृतियों में से एक है जो पिछले पाँच दशकों से भारत के सामाजिक आर्थिक रूप से एक, एक बहुमुखी उन्नति की है। आप जानते हो भारत जनसंख्या वाला और कृषि प्रधान देश है, क्योंकि यहाँ की जो कृषि है मानसून पर निर्भर है। उद्योग, तकनीकी, सर्वांगीण आर्थिक विकास में उद्भूत प्रगति हुई है। भारत का विश्व इतिहास में भी महत्वपूर्ण योगदान रहा है। स्थिति, सिचुएशन इन इंडिया, तो भारत एक विशाल देश है। यह उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। इसका जो मुख्य भाग है वो आपके आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर के सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश, क्लियर फ्रेंड्स, में भारत की स्थिति स्थित है। यदि देशांतर के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो भारत की जो स्थिति है 68 डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से लेकर के 97 डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर में भारत की स्थिति स्थित है।
क्योंकि भारत के मध्य से होकर के एक कर्क रेखा गुजरती है साढ़े तेईस, जो भारत को दो भागों में विभाजित करती है, उत्तरी भारत और दक्षिणी भारत। इसे उष्ण कटिबंध और इसे उपोष्ण कटिबंध के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर फ्रेंड्स, अब भारत की जो स्थिति है उसके बारे में थोड़ा वर्णन कर लेते हैं। आपको पता ही है जो भारत का जो मुख्य बिंदु है वो आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर है, बंगाली खाड़ी में स्थित है और दक्षिण पश्चिमी जो लक्षद्वीप है वहाँ पर अरब सागर स्थित है। एटलस की सहायता से आप इसको देख सकते हैं। हम ही अब आपको इसके बारे में एक्सप्लेनेशन करेंगे। और आपको ये ज्ञात होगा 2004 में जो सुनामी आई थी, इंदिरा पॉइंट जलमग्न हो चुका है। क्लियर? तो इसकी भारत की जो आकार है, शेप है, वो त्रिभुजाकार आकृति में है। क्लियर? तो भारत के भूभाग का कुल क्षेत्रफल ऑलमोस्ट 22.8 लाख वर्ग किलोमीटर है। भारत का जो क्षेत्रफल है विश्व के कुल क्षेत्रफल का 2.4 परसेंट प्रतिशत है। इससे स्पष्ट होता है कि भारत विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। भारत की जो स्थल सीमा रेखा है, जो स्थल सीमा है पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है और समुद्र तट सीमा अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप समूह को सम्मिलित कर लिया जाए तो इसकी टोटल सीमा है सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट सिक्स किलोमीटर। यदि इनको मूल समुद्री सीमा देखी जाए तो इकसठ सौ किलोमीटर है। भारत के उत्तर पश्चिम, उत्तर और दक्षिण पूर्व सीमा पर एक नवीनतम बलित पर्वत है। इसके जो दक्षिण में, इसके जो दक्षिण का भूभाग चौड़ा है और 22 उत्तरी अक्षांश के हिंद महासागर की ओर सकरा होता गया है। इसके पश्चिम में अरब सागर और पूरब में बंगाली खाड़ी स्थित है और दक्षिण में हिंद महासागर स्थित है। आप देख सकते हैं, अभी दिखाएंगे इसके बारे में, इंडिया के प्रपक्ष में देखते हैं। अभी अक्षांश देशांतर का विस्तार है वो लगभग आपका 30 डिग्री है, परंतु फिर भी यह पूरब से पश्चिम का विस्तार उत्तर से दक्षिण विस्तार अपेक्षा कम प्रतीत होता है। गुजरात से अरुणाचल प्रदेश के स्थानीय समय में दो घंटे का अंतर है और जो इसको साढ़े बयासी पूर्वी देशांतर रेखा भारत की मानक यामोत्तर रेखा जो कि उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर से गुजरती है, अक्षांश का जो प्रभाव दक्षिण से उत्तर की ओर दिन और रात की अवधि में पड़ता है। क्लियर फ्रेंड्स, क्योंकि साढ़े बयासी जो पूर्वी देशांतर मानक इसे यामोत्तर कहते हैं, क्योंकि इसको यहीं से ही हम समय को रिप्रेजेंट करते हैं। कन्याकुमारी कश्मीर के दिन और रात की अवधि अंतर क्यों है तो आपको पता ही है। कन्याकुमारी दक्षिण में और जम्मू कश्मीर है आपका किधर है, उत्तर में स्थित है। तो भारत तथा विश्व, तो भारतीय भूखंड एशिया महाद्वीप के पूर्व और पश्चिम मध्य में स्थित है। भारतीय जो भूभाग है, इंडियंस जो लैंड है, जो एशिया महाद्वीप का जो दक्षिणी विस्तार है, हिंद महासागर जो कि पश्चिम में यूरोपीय देशों और पूर्वी एशियाई देशों को मिलाता है, भारत की केंद्रीय स्थिति प्रदान करता है। आप देख सकते हैं कि दक्षिण का पठार हिंद महासागर के शीर्ष पर फैला हुआ है और पश्चिमी एशिया, अफ्रीका और यूरोप के देशों के साथ साथ पूर्वी अफ्रीका के देशों से भी पूर्व की ओर माध्यम से निकटतम संबंध बनाए हुए है। हिंद महासागर में किसी भी देश की तटीय सीमा भारत जैसी नहीं है। भारत की एक महत्वपूर्ण स्थिति है, इसके कारण महासागर का नाम इसीलिए इंडियन ओशन पड़ा। क्लियर? तो 1869 में सुएज नहर खुलने से अब भारत और यूरोप पहुंचने में 7000 किलोमीटर की कमी हुई है। क्लियर फ्रेंड्स? तो आप क्षेत्रफल के आधार पर देख सकते हो भारत सातवें स्थान पर है। पहले पर जो हमारा भारत आता है वो आता है आपका रूस, दूसरे पर कनाडा, तीसरे पर संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया एंड भारत। यानी सातवें स्थान पर कौन है? भारत की स्थिति स्थित है। तो अब भारत का जो मैप है, इस मैप के थ्रू हम समझ सकते हैं कि भारत एक क्या है, बहुत सुंदर सा प्रकृति ने बनाया है। और भारत जो अक्षांश के विस्तार देखा जाए तो आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर के और सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश में भारत की स्थिति स्थित है, जो कि दक्षिण में आपका कन्याकुमारी और उत्तर में इंदिरा कॉल तक विस्तृत है। क्लियर? और देशांतरी विस्तार देखा जाए तो 68.7 डिग्री से लेकर के पूरब में सत्तानवे डिग्री 25 मिनट जो किबिथू स्थित है और यहाँ पर गौरी माता स्थित है, जो एशिया क्या है आपका सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट देशांतर में भारत की स्थिति स्थित है। क्लियर फ्रेंड? अगर देखा जाए भारत की जो लंबाई है तो उत्तर से लेकर के दक्षिण तक बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है और पूरब से पश्चिम तक इसकी जो चौड़ाई है आपकी, तो आप समझ सकते हो, तो इसकी जो चौड़ाई है वो कितनी है, उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है।
क्लियर? अगर हम इसकी राजनीतिक सीमा देखें तो आपकी गुजरात से लेकर के आपका पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, इधर आते हैं चीन और इसके बाद नेपाल, फिर इसके बाद भूटान, ये इस तरह से बांग्लादेश, ये टोटल सीमा है वो है आपकी पंद्रह हज़ार कितनी है, दो सौ किलोमीटर है। क्लियर? इसकी अति अगर देखें मूल जो सीमा है समुद्र सीमा लगती है, तो ये आपकी जो समुद्र सीमा, ये वाली समुद्र सीमा है वो है आपकी कितनी, इकसठ सौ किलोमीटर। कितनी है, इकसठ सौ किलोमीटर। यदि इसमें द्वीप समूह को जोड़ लिया जाए, किसको, द्वीप समूह को जोड़ लिया जाता है, तो यहाँ पर क्या है, इसकी आकृति अलग हो जाती है। द्वीप समूह का अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप समूह, दमन और दादरा नगर हवेली। तो इसकी जो टोटल जो समुद्री सीमा लगती है वो लगती है सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट सिक्स वर्ग किलोमीटर। क्लियर? तो इस तरह से ये सारी बातें हैं। क्लियर? अब यहाँ पर एक प्रधान यामोत्तर जो रेखा है जो हमारे समय को रिप्रेजेंट करती है वो कौन सी है आपकी, साढ़े बयासी रेखा है, जो उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर ज़िले से होकर के गुजरती है। तो आप इसमें देख सकते हैं किन किन राज्यों से हो गुजर रही है। तो पहला राज्य आपका आता है उत्तर प्रदेश। क्लियर? देख सकते हैं ये उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है और ये आंध्र प्रदेश है। इस तरह से ये सारी फैली हुई है। क्लियर? आप देख सकते हैं। <clears throat> सॉरी, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है उसे लाइक और शेयर अवश्य करें। क्लियर फ्रेंड्स? तो 2004 में आपको पता है, 2004 में यहाँ पर एक सुनामी आई थी, ठीक है ना, छब्बीस दिसंबर 2004 में। तो ये अंडमान निकोबार का जो दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट, वो क्या है, जलमग्न हो गया था। क्लियर? तो इस तरह से भारत की स्थिति स्थित है। यहाँ पर अगर इसकी देशों की सीमा देखी जाए तो यहाँ पर क्या है, पश्चिम में देश सीमा बनाता है, फिर इसके बाद छोटी सीमा है छब्बीस किलोमीटर लगभग, तो वो है पाकिस्तान सीमा बनाता है। इसके बाद सबसे जो है आपके चीन सीमा बनाता है, फिर इसके बाद नेपाल सीमा बनाता है, भूटान है, बांग्लादेश है, फिर इसके बाद कौन सा है आपका बांग्लादेश है, क्लियर, और म्यांमार है। ये सब आपकी समुद्री जो सीमा भारत से बनाते हैं। इनसे सीमा लगने वाले जो टोटल यहाँ पर ज़िले हैं और राज्य हैं, तो पहला राज्य पाकिस्तान सीमा बनाता है वो कौन सा है, गुजरात। दूसरा है आपका राजस्थान, फिर है आपका पंजाब, फिर है Jammu and Kashmir. Clear friends? तो इस तरह से क्या है, पाकिस्तान सीमा बनाते हैं। और अफगानिस्तान से देखा जाए तो जम्मू एंड कश्मीर सीमा बनाता है। अगर हम देखें चीन के प्रपेक्ष में तो चीन से आपके जम्मू कश्मीर लद्दाख बना रहा है अब तो, फिर जम्मू कश्मीर, फिर हिमाचल प्रदेश, फिर उत्तराखंड। क्लियर फ्रेंड्स? तो यहाँ पर इसके बाद आता है सिक्किम, फिर आपका बनाता है अरुणाचल प्रदेश। ये इस तरह से ये सीमा बनाने वाले राज्य हैं। नेपाल से सीमा बनाने वाले राज्य हैं वो आपका उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है, और ये आपका कौन सा आता है, पश्चिमी बंगाल, और यहाँ पर है ये सिक्किम। इसकी किससे नेपाल सीमा बनाते हैं। तो यहाँ से सिक्किम, सिक्किम से जो आप भूटान से सीमा बनाने वाला सिक्किम है, अरुणाचल प्रदेश है, और आपका कौन सा है, आसाम है। ये इस तरह से सीमा बनाते हैं। क्लियर। तो इसे सीमा बनाने वाले अब फिर आता है बांग्लादेश किस किस राज्य के साथ सीमा बनाता है, तो आप इस चित्र के माध्यम से देख सकते हो। तो ये आप बांग्लादेश है, आपका पश्चिम बंगाल सीमा बना रहा है। क्लियर। तो इसके बाद आप यहाँ देखेंगे तो ये आपका झारखंड क्षेत्र दिखाई देता है, और ये पूरा आसाम है, मेघालय है, ये आपका त्रिपुरा है, ठीक है ना। तो इस तरह से ये सीमाएं आसाम है, ये ऐसे सीमा बनाता है। क्लियर। अब देखते हैं म्यांमार जो है, म्यांमार सीमा बनाता है तो कौन से अरुणाचल प्रदेश से, फिर मणिपुर से, फिर नागालैंड से, फिर आपकी मिजोरम से ये सीमाएं बनाता है। क्लियर। तो अगर हमारी वीडियो पसंद आती है मेरे प्रिय दोस्तों तो उसे लाइक एंड शेयर अवश्य करें। तो इस तरह से था ये। और यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा ट्रांसपोर्टेशन है, वायु मार्ग है, समुद्री मार्ग है, और वायु मार्ग कहाँ तक जाता है, तो वायु मार्ग को हमको डॉट डॉट करके रिप्रेजेंट किया गया है, और सॉरी लैंड से रिप्रेजेंट किया गया है, और समुद्री मार्ग को डॉट डॉट से रिप्रेजेंट किया गया है। तो आप देख सकते हैं जब आपका जो कहाँ तक जा रहा है, जापान तक, टोक्यो तक, इसमें थाईलैंड, हांगकांग, शंघाई, फिर मलेशिया, इंडोनेशिया, सिंगापुर, ये इस तरह से आपका ऑस्ट्रेलिया तक एक मार्ग जा रहा है, कुछ वायुयान, और आपका जा रहा है क्या, जलयान। तो जल यानी समुद्री यानी जलयान सबसे सस्ता परिवहन मार्ग है, इसे आसानी से हम एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर सकते हैं। क्लियर। तो इस तरह से समुद्री जो है लाल सागर होते हुए स्वेज नहर खुलने से सात हज़ार किलोमीटर इसकी क्या समय की बचत हुई है, ठीक है ना। आराम से हम यूरोप में आसानी से अब पहुंच सकते हैं, क्योंकि अब, अब क्या कहते हैं इसका जो अफ्रीका महाद्वीप का अब चक्कर काटना नहीं पड़ेगा। क्लियर फ्रेंड्स। तो इस तरह से है। तो भारत क्या है, एक विश्व में देशों के साथ जो संपर्क युग के जो पुरानी पुराना जो परंतु यह समुद्री जलमार्ग की अपेक्षा भूभागों को होकर के उत्तर पर्वतों दर्रों यात्री प्राचीन काल से भारत आया करते थे, लेकिन समुद्री मार्ग बहुत समय तक ज्ञात नहीं थे। लेकिन इस मार्ग में प्राचीन जो था, इसमें प्राचीन समय में विचारों का जो वस्तुओं का जो आदान प्रदान होता था, वस्तु विनिमय हुआ करता था। भारत का जो पश्चिम मध्य और पूर्वी एशिया, दक्षिणी एशिया के पड़ोसी देशों के साथ इस उद्भव संपर्क रहा। इसी प्रकार उपनिषदों के विचार, रामायण, पंचतंत्र की कहानियाँ, भारतीय अंक, दशमलव प्रणाली और संसार के विभिन्न भागों का एक मसाले, मलमा, मलमल आदि कपड़े, व्यापार के सामान भारत से विभिन्न देशों के लिए जाया करते थे। इसके विपरीत यूनानी स्थापत्य कला, पश्चिमी एशिया की वास्तुकला, प्रतीक जो मीनारों, गुंबदों का प्रभाव हमारे देश में अन्य अन्य क्षेत्रों में दिखाई देता है। क्लियर फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं। और यहाँ पड़ोसी देशों के साथ भारत की भौगोलिक और ऐतिहासिक ज्योग्राफिकल एंड हिस्टोरिकल रिलेशन हैं, बहुत अच्छे रहे हैं। और अपनी जो एटलस से एशिया के मानचित्र में अगर देखा जाए तो ये अलग दिखाई पड़ता है। क्लियर फ्रेंड्स, तो ये चैप्टर ज़्यादा बड़ा नहीं था, लेकिन इसमें सीमित सूचना है, लेकिन वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट सूचना है, आपको विशेष करके इसमें ध्यान रखना है। क्लियर फ्रेंड्स, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि भारत के पड़ोसी देश हैं, भारत के दक्षिण दक्षिणी एशिया के जो महत्वपूर्ण पड़ोसी देश हैं, अब हमारे भारत में 28 राज्य और इसमें आपके नौ केंद्र शासित प्रदेश थे, लेकिन एक को हटा दिया गया है तो आठ केंद्र शासित प्रदेश रह गए हैं। क्लियर, तो पश्चिम से पूर्व तट तक केंद्र शासित प्रदेश संख्या ज्ञात करो, ये आपको ज्ञात करना है। क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा सबसे छोटा राज्य कौन सा है आप बता सकते हो। जनसंख्या दस से भी आपको बताना पड़ेगा। कौन सा राज्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा और समुद्र तट से स्पर्श नहीं करता है, आपको ये बताना है। पाकिस्तान, चीन, अमर ये किसे सीमा बनाते हैं। हमारा देश 1947 में पूर्व भारत को दो प्रकार के राज्य थे, प्रांत और रियासत वाले वायसराय हुआ करता था। ये सारी मैटर था कब, जो ब्रिटिश में। हिस्ट्री में पढ़ाएंगे इसकी सारी बातें। तो आप यहाँ पर एक पॉलिटिकल एक नज़र से देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपके जो पाकिस्तान, हमने जो चर्चा की थी, यहाँ पर क्या है, पश्चिम में पाकिस्तान, अफगानिस्तान, और इधर देखेंगे आप तो इसके उत्तर में आपका है तिब्बत, चीन, नेपाल, सिक्किम, भूटान है, बांग्लादेश है। या इधर आ जाएंगे आप पूर्वोत्तर क्षेत्र में तो आपका आता है ये मणिपुर वाला क्षेत्र आता है। क्लियर फ्रेंड्स, तो ये सारी बातें हैं। तो यहाँ पर जो राज्य हैं, राज्य आपका उत्तर में देखें जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर अब दो भागों में डिवाइड कर दिया है, टू भागों में, तो वो टेरिटरी स्टेट बना दिया गया है जम्मू कश्मीर और लद्दाख को। फिर इसके दक्षिण में हिमाचल प्रदेश है, पंजाब है, उत्तराखंड है, हरियाणा है, दिल्ली है, दिल्ली भारत की राजधानी है, न्यू दिल्ली, राजस्थान, गुजरात, दमनदीप, दादरा नगर हवेली। तो दा दमनदीप और दादरा नगर हवेली अब एक कर दिया गया है। इसके बाद कर्नाटक, गोवा, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, फिर इसके बाद आता है छत्तीसगढ़, यहीं पर आपका तेलंगाना, उड़ीसा, फिर इसके बाद है आपका पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश। क्लियर फ्रेंड्स, और सिक्किम, मेघालय, आसाम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा। क्लियर फ्रेंड्स, अब इसमें आप देख सकते हो किस किस से कौन कौन सीमा बना रहे हैं। तो इसमें आपको बांग्लादेश है, बांग्लादेश से आपको पश्चिम बंगाल सीमा बना रहा है, मेघालय सीमा बना रहा है, आसाम सीमा बना रहा है। क्लियर, तो इस तरह से ये सारी क्या है, ये सीमा यहाँ पर बना रहे हैं।
क्लियर। तो नेक्स्ट आता है आपका जो त्रिपुरा है, फिर अरुणाचल अरुणाचल प्रदेश से जो सीमा बना रहा है किससे? चीन से। तो चीन से सीमा बनाने वाला कौन से? अरुणाचल प्रदेश है, सिक्किम है, उत्तराखंड है, जम्मू हिमाचल प्रदेश है, लद्दाख है और जम्मू कश्मीर क्षेत्र आता है। क्लियर। तो इस तरह से ये सारा है, आप देख सकते हैं। फिर नेक्स्ट में आता है नेपाल से सीमा बनाने वाले उत्तराखंड, फिर उत्तर प्रदेश, फिर बिहार, फिर आपका आता है सिक्किम। क्लियर। फिर इसके बाद भूटान सीमा बनाने वाला तो सिक्किम है, आपका आसाम है और अरुणाचल प्रदेश है। आपका म्यांमार सीमा बनाने वाला आपका अरुणाचल प्रदेश है, मणिपुर है, नागालैंड है और मिजोरम म्यांमार से सीमाएँ बनाते हैं। पाकिस्तान सीमा बनाने वाले अब गुजरात है, राजस्थान है, पंजाब है और जम्मू कश्मीर सीमा बनाते हैं। और आपका अफगानिस्तान सीमा बनाने वाला जम्मू एंड कश्मीर है। ठीक है, यानी पीओ के क्षेत्र सीमा इसकी बनाता है। तो इस तरह से ये हमारा आपका टॉपिक था जो कंप्लीट हो गया। तो मेरे प्रिय दोस्तों, this is very important all competitions, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपका बनता ही है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, कर्क रेखा किस राज्य से नहीं गुजरती है? तो राजस्थान, छत्तीसगढ़, उड़ीसा। तो आपको किसमें एक बताना है किस किस से नहीं गुजरती, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। देखो गुजरात से गुजर रही है, राजस्थान से गुजरती है, मध्य प्रदेश से गुजरती है, छत्तीसगढ़ गुजरती है, झारखंड से है, पश्चिम बंगाल से है, त्रिपुरा से और मणिपुर से है। इसमें आपको बताना है कौन सा नहीं है, उड़ीसा नहीं है। भारत का सबसे पूर्वी देशांतर कौन सा है? तो पूर्वी देशांतर है आपका वो है सत्तावन डिग्री पच्चीस मिनट। क्लियर। पूर्वी देशांतर पर स्थित है उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम सीमा बनाते हैं। तो कौन सा? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। तो आप इस मैप में देख सकते हैं। तो इसमें उत्तराखंड जो है और उत्तर प्रदेश, फिर आपका बिहार और सिक्किम जो सीमा बनाते हैं वो किसी बनाते हैं आपकी नेपाल की। ग्रीष्म जो ग्रीष्म अवकाश के यदि आप कवारती जाना चाहते हैं, कवारती, तो किस केंद्र शासित प्रदेश से होकर जाएंगे? तो कवारती लक्षद्वीप राजधानी है, तो अंडमान निकोबार, पुडुचेरी, दमन दीव। तो किससे होते जाएंगे? दमन दीव होते हुए जाएंगे। क्लियर। मेरे मित्र एक ऐसे देश के निवासी हैं जो जिस देश में सीमा भारत के साथ नहीं लगती है, तो आप बताएं किस देश से हैं? भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, ताजिकिस्तान। कहाँ से हैं वो? ताजिकिस्तान से हैं। तो मेरे प्रिय दोस्तों, अब आते हैं ये लिखित क्वेश्चन। तो आपको ये क्या है लिख कर देखना है, जो आपको काफ़ी मेंस में काफ़ी सहूलत मिलेगी और ये कंसेप्ट भी आपका डेवलप होगा। तो मेरे प्रिय दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है उसे लाइक एंड शेयर अवश्य करें, क्योंकि आप लाइक एंड शेयर करते हैं तो हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है और वीडियो अधिक से अधिक बनाने की हम कोशिश करेंगे। इसके बाद हम ऑफलाइन भी आपको स्टडी कराएंगे। क्लियर फ्रेंड्स, तो वीडियो यहीं पर क्लोज करते हैं। तो thank you, bye bye and take care.